देखिए, संघर्ष थकता जरूर है लेकिन हमें बाहर से सुंदर और अंदर से मजबूत बनाता है। देखिए, आज है 15 July और आज की वीडियो में 15 July के सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों पर हम चर्चा करेंगे। देखिए, आज के सभी प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट आपकी सभी परीक्षाओं के लिए, तो शुरू से लास्ट वीडियो में रहिए। और इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इसकी जो PDF फाइल है हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से और इस YouTube channel को जो ऑफिशियल Teligram Cannel है वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। साथ में आप जो है अर्धवार्षिकांक 2022 का PDF डाउनलोड कर सकते हैं, जिसमें जनवरी से लगाए जून 2022 तक के टोटल 1800 Current Affairs आपको मिलेंगे, यानी कि पूरे साल 2022 का इस PDF के माध्यम से आपका रिवीजन हो जाएगा। तो आप इसको परचेज जरूर कर लीजिएगा। और जो लोग हैं वो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देंगे और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। देखिए, आज का हमारा पहला प्रश्न है कि हाल ही में किस देश के द्वारा ब्रह्मांड में डार्क मैटर का पता लगाने के लिए लक्स जेपलिन नाम का अत्यधिक संवेदनशील प्रयोग किया गया? तो देखिए, जो आपका ये लक्स जेपलिन नाम का प्रयोग है इसको किया अमेरिका ने, किस लिए? ब्रह्मांड में डार्क मैटर का पता लगाने के लिए। अब सवाल ये उठता है कि डार्क मैटर है क्या चीज़? देखिए, डार्क मैटर उन कणों से बना होता है जिन पर कोई आवेश नहीं होता है। कहने मतलब है कि जो डार्क मैटर होते हैं ना इन पे जो है पॉजिटिव चार्ज होता है ना ही नेगेटिव चार्ज होता है, ठीक है, यानी कि ये न्यूट्रल होते हैं। और ये कण जो है डार्क होते हैं क्योंकि ये प्रकाश का उत्सर्जन नहीं करते हैं, जो कि एक विद्युत चुम्बकीय घटना है। और देखिए, मैटर या पदार्थ के पास सामान्य पदार्थ की तरह द्रव्यमान होता है डार्क मैटर, और ये गुरुत्वाकर्षण के साथ जो है अंतःक्रिया करता है। और देखिए, पूरे दृश्यमान ब्रह्मांड का केवल पाँच परसेंट ही सभी पदार्थों से बना है और शेष जो आपका पंचानवे परसेंट है जो आपका ब्रह्मांड में वो डार्क मैटर से जो है बना हुआ है, ठीक है। और देखिए, डार्क एनर्जी सैद्धांतिक प्रकार की एक ऊर्जा है जो कि गुरुत्वाकर्षण की विपरीत दिशा में कार्य करते हुए नकारात्मक प्रतिकारा प्रतिकारक बल लगाती है। तो ये था डार्क मैटर के बारे में। डार्क मैटर होता क्या है, अगर एक लाइन में याद करना चाहते हैं तो याद रखिए, डार्क मैटर उन कणों से बना होता है जिन पर कोई आवेश नहीं होता है और ब्रह्मांड का जो पंचानवे परसेंट भाग है ये डार्क मैटर से बना हुआ है। और सबसे खास बात कि अभी हाल ही में अमेरिका के द्वारा ब्रह्मांड में डार्क मैटर का पता लगाने के लिए लक्स जेपलिन नाम का एक अत्यधिक संवेदनशील प्रयोग किया गया। अगला प्रश्न है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार हाल ही में किस देश में मारबर्ग वायरस के दो संदिग्ध मामले सामने आए? देखिए, एक और वायरस आ गया कोरोना के बाद, इसका नाम है मारबर्ग वायरस। तो इसके दो संदिग्ध मामले अभी हाल ही में घाना देश में खोजे गए हैं। और आपको बता दूं, इस वायरस की मौजूदगी की पुष्टि के लिए सैंपल अब जो है सेनेगल के रिसर्च सेंटर में भेज दिया गया है। और देखिए, जो मारबर्ग वायरस रोग है ये एक संक्रामक रक्तस्रावी बुखार यानी कि इन्फेक्शियस हेमोरेजिक फीवर है और ये इबोला वायरस के समान जो है उसी की फैमिली से जो है बिलोंग करने वाला एक वायरस है, तो इसको याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक ने मीना हेमचंद्र को किस बैंक के अंशकालिक अध्यक्ष के रूप में अपॉइंट किया है?
तो देखिए अभी हाल ही में जो करूर वैश्य बैंक है, ठीक है, तो करूर वैश्य बैंक का अंशकालिक अध्यक्ष बनाया गया है मीना हेमचंद्र को, और इनकी नियुक्ति तीन सालों के लिए की गई है। और जो करूर वैश्य बैंक है इसका मुख्यालय कहाँ पे है? तमिलनाडु के करूर में स्थित है और इसकी स्थापना 1916 में हुई थी। अगला प्रश्न है कि केंद्र की नई शिक्षा नीति को प्री प्राइमरी स्तर पर लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है? पहले ही बता दूं, ये प्रश्न जो है 500 परसेंट गारंटी वाला है और इसको आप जरूर याद रखिएगा कि उत्तराखंड राज्य जो है ये प्री प्राइमरी स्तर पर, याद रखिएगा, प्री प्राइमरी स्तर पर नई शिक्षा नीति को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। देखिए जो उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हैं इनका नाम क्या है? पुष्कर सिंह धामी। इन्होंने भी हाल ही में बाल वाटिकाओं का उद्घाटन करके उत्तराखंड में नई शिक्षा नीति का औपचारिक शुभारंभ किया था। और देखिए जो आपका ये नई शिक्षा नीति का औपचारिक शुभारंभ किया इन्होंने बाल वाटिकाओं के उद्घाटन करके, तो इसके पहले चरण में बीस हजार आंगनबाड़ियों में से पाँच हजार आंगनबाड़ी केंद्रों में नई शिक्षा नीति के तहत बाल वाटिका कक्षाओं का संचालन शुरू किया जाएगा। और जो नई शिक्षा नीति है इसमें एनसीसी का भी प्रावधान रखा गया है और शिक्षा का pattern five plus three plus three plus four का पैटर्न फॉलो किया जाएगा। और अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने अर्न विद लर्न योजना शुरू की? तो देखिए अर्न विद लर्न योजना को शुरू किया है त्रिपुरा की सरकार ने। देखिए त्रिपुरा की जो सरकार है इसने कोविड नाइन्टीन के प्रकोप के बाद स्कूलों से बाहर हो चुके लोगों को वापस लाने के लिए अर्न विद लर्न नाम की एक नई योजना शुरू की है। और ये योजना जो है विद्यालय चलो अभियान यानी कि स्कूल चलो सर नहीं चलो स्कूल चलते हैं का एक हिस्सा है, ठीक है। तो याद रखिएगा अभी हाल ही में त्रिपुरा की सरकार ने अर्न विद लर्न योजना शुरू की है। और त्रिपुरा में मुख्यमंत्री कौन है वर्तमान में? देखिए त्रिपुरा के मुख्यमंत्री हैं माणिक साहा जी और त्रिपुरा के राज्यपाल हैं सत्यदेव नारायण आर्य जी। और त्रिपुरा में देखिए प्रमुख जनजातियां पाई जाती हैं त्रिपुरा या फिर त्रिपुरी, रियांग और जमातिया। और त्रिपुरा की राजधानी क्या है? अगरतला है। अगला प्रश्न है कि भारत के रक्षा मंत्रालय ने 2025 तक कितने लाख करोड़ रुपए के रक्षा उत्पादन का लक्ष्य रखा है? तो देखिए भारत के रक्षा मंत्रालय ने 2025 तक जो है टोटल 1.75 लाख करोड़ रुपए के जो है रक्षा उत्पादन का लक्ष्य रखा है। और देखिए जो भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने उन्होंने घोषणा की है कि रक्षा मंत्रालय ने 2025 तक रक्षा उत्पादन में 1.75 लाख करोड़ रुपए का लक्ष्य रखा है, जिसमें निर्यात में कुल पैंतीस हजार करोड़ रुपए शामिल हैं। और सातवां प्रश्न आज का है कि अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी इतिहास में लगातार सबसे ज़्यादा मैच जीतने वाले कप्तान कौन बने? देखिए आज के जितने प्रश्न हैं बहुत ही धमाका धमाकेदार हैं क्योंकि ये एग्जाम में धमाका करेंगे, ठीक है।
देखिए, अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी इतिहास में सबसे ज़्यादा मैच जीतने वाले कप्तान रोहित शर्मा बन गए हैं। देखिए, भारत के जो कप्तान हैं रोहित शर्मा, इन्होंने लगातार तेरह टी ट्वेंटी मैचों में भी हाल ही में जीत दर्ज की है और इसी के साथ ये अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी इतिहास में लगातार सबसे ज़्यादा मैच जीतने वाले कैप्टन बन गए हैं। और ये उपलब्धि इन्होंने अभी हाल ही में इंग्लैंड के खिलाफ तीन मैचों की श्रृंखला के पहले टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच में जीत दर्ज करके बनाई। और अगला प्रश्न है कि 150 वनडे विकेट लेने वाले सबसे तेज भारतीय गेंदबाज कौन बने? तो देखिए 150 वनडे विकेट लेने वाले सबसे तेज भारतीय गेंदबाज बन गए हैं मोहम्मद शमी। देखिए, अभी हाल ही में जो भारत बनाम इंग्लैंड में वनडे सीरीज चल रहा था, उसमें जो है मोहम्मद शमी ने मैच का दूसरा विकेट लेकर अपना 150वां वनडे विकेट पूरा किया और ये सबसे तेज 150 वनडे विकेट लेने वाले भारतीय गेंदबाज बन गए। और देखिए, जो अब आपके मोहम्मद शमी हैं, इन्होंने 150 वनडे विकेट लेने के लिए 80 मैचों का समय लिया, यानी कि 80 मैचों में इन्होंने 150 वनडे विकेट लिए हैं। और देखिए, यहाँ पे मैंने आपको एक चीज़ बताया प्रश्न में कि सबसे तेज भारतीय गेंदबाज, ठीक है, यानी कि भारत के ये ऐसे गेंदबाज हैं जिन्होंने सबसे कम समय में 150 वनडे विकेट पूरे किए हैं। और देखिए, मोहम्मद शमी जो है ये संयुक्त रूप से दुनिया के तीसरे सबसे तेज जो है 150 एक दिवसीय यानी कि वनडे विकेट लेने वाले जो है गेंदबाज बने हैं। और देखिए, ऑस्ट्रेलिया के जो मिशेल स्टार्क हैं, इन्होंने केवल 77 मैचों में 150 वनडे विकेट लिया है और इसी के साथ ये दुनिया के सबसे तेज 150 विकेट लेने वाले गेंदबाज बने हैं। और दूसरे नंबर फिर पे आपके जो है पाकिस्तान के सकलैन मुश्ताक हैं, इन्होंने 78 मैचों में 150 एक दिवसीय विकेट लेकर जो है दूसरा स्थान हासिल किया है। और फिर 80 मैचों में जो है 150 वनडे विकेट पूरे करने वाले दो क्रिकेटर कौन हैं? पहले गेंदबाज हैं मोहम्मद शमी और दूसरे आपके कौन हैं? अफगानिस्तान के राशिद खान, ठीक है। इन्होंने दोनों ने जो है 80 मैचों में 150 वनडे विकेट लिया है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारत ने मनामा बहरीन में आयोजित यू ट्वेंटी यानी कि अंडर ट्वेंटी एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में कितने पदक जीते? अंडर ट्वेंटी का मतलब क्या हो गया कि केवल 20 साल से कम उम्र के या फिर 20 साल के जो है जो प्रतियोगी हैं ये इस कुश्ती चैंपियनशिप में भाग लिए थे, तो इसी को इसलिए अंडर ट्वेंटी कहा जाता है। सबको पता होगा, एक आध दो लोगों को नहीं पता होगा तो उनको मैंने बता दिया, याद रखेंगे आप। देखिए, अभी हाल ही में जो बहरीन के मनामा में अंडर ट्वेंटी एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप आयोजित किया गया था, इसमें भारत ने कुल 22 पदक जीते और इन 22 पदकों में 4 स्वर्ण पदक, 9 रजत पदक और 9 कांस्य पदक शामिल हैं।
तो देखिए स्वर्ण पदक किसने किसने जीता? देखिए भारत की जो प्रियंका है इन्होंने जो है पैंसठ किलोग्राम भार वर्ग में स्वर्ण पदक जीता, साथ में एरंजू ने अड़सठ किलोग्राम, अंतिम ने तिरपन किलोग्राम और सुजीत ने पैंसठ किलोग्राम भार वर्ग में भारत को स्वर्ण पदक दिलाया। और इस अंडर ट्वेंटी एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में भारत की स्वीटी ने 50 किलोग्राम, रीना ने 55 किलोग्राम, बिपाशा ने बहत्तर किलोग्राम और प्रिया ने छिहत्तर किलोग्राम, मुलायम यादव ने सत्तर किलोग्राम, आशीष ने संतानवे किलोग्राम, मोहित कुमार ने इकसठ किलोग्राम, जयदीप ने चौहत्तर किलोग्राम और महेंद्रन गायकवाड़ ने 125 किलोग्राम भार वर्ग में जो है भारत को रजत पदक यानी कि सिल्वर मेडल दिलाया। और कांस्य पदक किसने किसने जीता? देखिए नौ लोगों ने कांस्य पदक जीता है, जिसमें पहला नाम है सीतो का, इन्होंने संतावन किलोग्राम भार वर्ग में, तनु ने उनसठ किलोग्राम भार वर्ग में, सारिका ने बासठ किलोग्राम और अमन ने संतावन किलोग्राम, दीपक ने जो है सेवेंटी नाइन किलोग्राम, जोंटी कुमार ने छियासी किलोग्राम, आकाश ने बानवे किलोग्राम, रोहित दहिया ने बयासी किलोग्राम और अंकित गुलिया ने सड़सठ किलोग्राम भार वर्ग में जो है भारत को कांस्य पदक दिलाया। तो देखिए इस पेज का स्क्रीनशॉट लीजिए, आराम से नोट कर लीजिएगा कि इसने किसने कौन सा पदक जीता। एग्जाम में यही पूछेगा कि भारत की किस खिलाड़ी ने कितने किलोग्राम भार वर्ग में जो है स्वर्ण पदक या फिर रजत पदक या फिर कांस्य पदक दिला था भारत को, ठीक है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस देश के पूर्व राष्ट्रपति लुइस एचेवेरिया का निधन हो गया है? तो देखिए जो आपका मैक्सिको देश है, मैक्सिको के पूर्व राष्ट्रपति थे लुइस एचेवेरिया और 100 साल की उम्र में अभी हाल ही में इनका निधन हो गया है, इसको याद रखिएगा। याद रखना है कि मैक्सिको के पूर्व राष्ट्रपति लुइस एचेवेरिया का हाल ही में निधन हो गया है 100 साल की उम्र में। तो ये थे आपके आज के सभी महत्वपूर्ण प्रश्न। अब हम बात करेंगे आज के सभी क्वेश्चन अपडेट पे। इससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप वीडियो को लाइक करना भूल गए हैं तो इसको लाइक कर दीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। देखिए पहला प्रश्न आज का है कि RailTel corporation of India limited के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक कौन बने हैं, नाम बताइए। दूसरा कि जून 2022 के लिए ICC men's player of the month किसे चुना गया, बताइए। और तीसरा कि यूरेका फोर्ब्स के नए प्रमुख कौन बने हैं, नाम बताइए इनका। चौथा प्रश्न आपके लिए कि कौन सा हवाई अड्डा देश का पहला कार्बन न्यूट्रल हवाई अड्डा बनेगा, इसका नाम बताइए। और पांचवा है कि गीजोन शतरंज मास्टर्स 2022 किसने जीता है, बताइए। और हम बात करेंगे कल के पूछे गए सभी क्वेश्चन अपडेट के सही उत्तरों की। देखिए का पहला प्रश्न है कि विश्व मलाला दिवस कब मनाया गया, तो ये मनाया गया 12 जुलाई को। और देखिए अंगोला के पूर्व राष्ट्रपति जोस एडुआर्डो डॉस सेंटोस का हाल ही में निधन हो गया है। और पल्लवी सिंह जो है अभी बनी है मिसेज यूनिवर्स 2022, ठीक है, सॉरी मिसेज यूनिवर्स डिवाइन, ठीक है, याद रखिएगा मिसेज यूनिवर्स डिवाइन बनी है कौन, पल्लवी सिंह, भारत की, ये कानपुर की रहने वाली हैं।
कहाँ की? कानपुर से, ठीक है। कानपुर उत्तर प्रदेश का मैनचेस्टर कहा जाता है, उत्तर प्रदेश का एक जिला है। चौथा प्रश्न था कि हाल ही में किस राज्य के मिशन कुशल कर्मी योजना को लॉन्च किया गया? तो देखिए दिल्ली सरकार ने भी हाल ही में मिशन कुशल कर्मी योजना को जो है लॉन्च किया था। और पांचवा था कि संयुक्त राष्ट्र के अनुसार कौन सा देश 2023 में चीन को पीछे छोड़कर दुनिया का सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश बन जाएगा? तो ये देश अपना भारत है। और देखिए, आप सभी की डिमांड पर मैंने अर्धवार्षिक अंक का PDF तैयार कर दिया है, जिसमें जनवरी से लगाए जून तक के टोटल 1800 Current Affairs आपको मिलेंगे। तो इस PDF को आप परचेज कर सकते हैं और पूरे छः महीने के PDF को एक साथ प्राप्त कर सकते हैं केवल पचपन रुपये में। तो इसको आप डाउनलोड कर लीजिएगा। इसमें देखिए पूरे डिटेल में सारे Current Affairs को मैंने जो है इसमें कलेक्ट किया है, यानी कि आपका एक भी पॉइंट कोई भी छूटने वाला नहीं है। और छः महीने का रिवीजन मतलब हो गया कि देखिए किसी भी परीक्षा में आजकल पिछले छः महीनों के प्रश्न पूछे जा रहे हैं, तो पिछले छः महीने में जितने भी Current Affairs थे सब डिटेल में मैंने बताया इस वीडियो में, PDF में। तो इसको परचेज जरूर कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक दी गई है।